आप सभी का स्वागत है QNS TV में। मैं हूं आंचल मिस्कीन और आज हम फिर एक बार आप सभी के सामने हाजिर हुए हैं एक रिपोर्ट लेकर, एक खबर लेकर। दोस्तों, ये जो हमारी आज की खबर है ये कुछ हद तक कल जैसी ही है, जिसमें कल हमने आप तक ये खबर पहुंचाने की कोशिश की थी कि श्रीनगर के जो असिस्टेंट प्रोफेसर्स हैं वो कुछ तरह के फ्रॉड्स में पाए गए हैं, जिसमें टैक्स की चोरी की बात सामने आई थी। आपको वो सारी बात तो कल की याद ही होगी। तो आज फिर एक बार ऐसी ही एक और ख़बर सामने आई है और ये जो खबर आई है ये स्कूल के टीचर्स से जुड़ी है। खबर ये आई है कि ये एक इंक्वायरी में बात पता चली है कि कुछ स्कूल टीचर्स ऐसे हैं जो स्कूल में अपनी जॉब करने के दौरान अपनी एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस जो हैं वो उसको एनहांस कर रहे हैं, यानी कि उसको आगे अपनी क्वालिफिकेशन को बढ़ा रहे हैं, आगे अपनी स्टडीज़ कंटिन्यू कर रहे हैं। पर बात ठीक है, स्टडीज़ कंटिन्यू कर रहे हैं, पर जो प्रॉब्लम सामने आई है वो ये है कि they are doing it at the cost of their duty, यानी कि अपनी ड्यूटी को, अपने काम को ताक पे रखते हुए वो जो है अपनी एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस को आगे बढ़ा रहे हैं। इस सारी बात का खुलासा दोस्तों एक इंक्वायरी ऑफिसर के लेटर से हुआ था जो उन्होंने director of school education Kashmir को लिखा था। उन्होंने इसमें यह बात लिखी थी कि जो स्कूल में पढ़ाने वाले टीचर्स हैं, स्टाफ मेंबर्स हैं, उन्होंने छुट्टी के लिए प्रॉपर परमिशन या लीव का सहारा लिया ही नहीं था, यानी कि उन्होंने छुट्टी लेने से पहले ना ही कोई लीव सबमिट की थी और ना ही कोई प्रॉपर परमिशन ली थी कॉम्पिटेंट अथॉरिटीज़ से, ताकि वो अपने काम के साथ साथ अपनी एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस को साथ में चला सके। तो एज ए रिज़ल्ट ये देखा गया कि जो स्कूल से टीचर्स की एब्सेंटीज़ थी वो बहुत ज़्यादा जो है वो रिकॉर्ड की गई है। अब यहाँ ये सारे बात को क्रॉस चेक किया जा सके तो जितने भी इस तरह के एप्लीकेंट्स थे, इस तरह के स्टाफ मेंबर्स थे, उनसे कहा गया है कि वो जो है अपनी जो परमिशन कम लीव स्टेटमेंट की जो कॉपीज़ है उसको जो है वो director of school education Kashmir को फॉरवर्ड करें, प्लस कुछ और अपनी डिटेल्स फॉरवर्ड करें, ताकि जो ये इंक्वायरी ऑफिसर का क्लेम है ये और जो ये कॉपीज़ हैं इससे क्रॉस चेक कर सकें कि ये खबर सही है या नहीं। तो दोस्तों, इस तरह की जो बातें हैं ये आ, इस बात के बाद सामने आई हैं कि आ, स्कूल से काफ़ी सारे टीचर्स की एब्सेंटीज़ को मार्क किया गया था। अब जब फर्दर इस बारे में इन्वेस्टिगेशन हुई तो यहाँ पे यही बात सामने आई कि they were working towards their own educational qualifications, जिसमें उन्होंने अपनी ड्यूटीज़ को ताक पे लगाए रखा और उन्होंने स्कूल से छुट्टी लेने का या अपनी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को आगे बढ़ाने का प्रॉपर परमिशन नहीं लिया था स्कूल अथॉरिटीज़ से। अब दोस्तों, इस तरह की जो खबरें हैं ये जो है कई एक तरीके की हलचल, एक वेव क्रिएट करती है एजुकेशनल डिपार्टमेंट में टीचिंग स्टाफ के बीच, क्योंकि हर साल कई सरकारी टीचर्स जो हैं, प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो, अगर हम बात करें तो फर्दर तो अप्लाई करते हैं लोग, teachers as teaching staff appoint होते हैं। क्यों होते हैं? ताकि जो बच्चे हैं उनके पास टीचर्स की कमी ना हो, उन्हें पढ़ाने वालों की कमी ना हो और किसी भी तरीके से जो उनकी एजुकेशन है उसके आगे बढ़ने में किसी तरीके की कमी ना आए। पर वहाँ अगर इस तरह से टीचर्स से जुड़ी खबरें सामने आएंगी, जहाँ एक तरफ से उनकी एब्सेंटीज़ पे उंगलियाँ उठ रही हैं, फिर वहाँ ये बात सामने आ रही है कि वो अपने पर्सनल गेन्स के चक्कर में स्कूल जो ड्यूटीज़ हैं अपनी, जो उनका अपना काम है उसको ताक पे रख रहे हैं, निगलेक्ट कर रहे हैं और कहीं ना कहीं इन टर्न बच्चों की एजुकेशन भी उससे निगलेक्ट हो ही रही है। इसको भी नज़रअंदाज इस बात को किया नहीं जा सकता। तो एक तरफ से ये बात सामने आ रही है, फिर दूसरी तरफ से कल जैसी ये खबर सामने आई थी जहाँ पे टीचर्स जो हैं, एसोसिएट असिस्टेंट प्रोफेसर्स माफ़ कीजिएगा, वो फ्रॉड में सामने आ रही हैं। वो इस एक नौबत आ चुकी है कि जहाँ उन्हें टैक्स की चोरी करनी पड़ रही है, टैक्स का पैसा ना देना पड़े उसके लिए वो ये दिखा रहे हैं कागज़ों में कि वो किराए के मकान में रहते हैं, जबकि बाकायदा उनका अपना मकान है। अब यहाँ ये देखने की मेन ज़रूरत है कि आखिर किस माइंडसेट से टीचर्स जो हैं वो स्कूल्स, कॉलेजेस या यूनिवर्सिटीज़ में एनरोल हो रहे हैं। तो अब जो इनके जो अथॉरिटीज़ हैं जो इन्हें अपॉइंट करती हैं काम के लिए, तो यहाँ सबसे पहले एक क्वालिफिकेशन, काबिलियत एक तरफ, यहाँ साथ ही साथ इन्हें ये भी देखना होगा कि क्या इनका माइंडसेट ऐसा है कि वो जो बच्चे आप उन्हें कहीं ना कहीं हैंडओवर कर रहे हैं वो उन्हें विद फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी वो समझते हुए आगे लेके जाने लायक हैं या नहीं। क्योंकि कहीं ना कहीं किसी ना किसी पैरामीटर को नज़रअंदाज करना या आ, का मतलब यही होगा कि हम हमारे फ्यूचर को नज़रअंदाज कर रहे हैं, हमारे फ्यूचर जनरेशन, फ्यूचर पॉपुलेशन को नज़रअंदाज कर रहे हैं। तो दोस्तों ये दो दिनों में ऐसी दो खबरें सामने आई हैं। अब देखना आगे ये है कि जो इस तरह की इंक्वायरीज़ हैं, इस तरह की जो फर्दर इन्वेस्टिगेशंस हैं वो क्या रुख लेती हैं और आगे किस तरह से सारा काम जो है वो अनवील होता है। तो फ़िलहाल दोस्तों इसी बात के साथ हमारे इस रिपोर्ट में सिर्फ इतना ही। हम फिर हाजिर होंगे आप सभी के सामने किसी और रिपोर्ट के साथ। तब तक के लिए stay tuned to QNS TV. Bye bye.